नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. बिहार में महागठबंधन की सरकार तो बन गई, लेकिन मसले अब तक दूर नहीं हुए। बिहार में nitish kumar मुख्यमंत्री तो बन गए, लेकिन मंत्रियों पर कहर ढाना अभी तक बीजेपी ने रोका नहीं है। बिहार में nitish kumar के साथ साथ उप मुख्यमंत्री की शपथ यानी डिप्टी सीएम tejashwi yadav बन तो गए, लेकिन अब तक विधायकों की बगावती तौर थमा नहीं है। पूरा मामला ये है कि दरअसल महागठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। कब किसको इस्तीफा देना पड़ जाए, कब किसको मंत्री से निकालना पड़ जाए, ये कौन नहीं जानता, और कब किसकी मंत्री छीन ले। इस वक्त महागठबंधन में आरजेडी का पलड़ा भारी है, उनकी ताकत ज़्यादा है, लेकिन कुछ ऐसे सहयोगी दल हैं जो नाराजगी जता रहे हैं। इकतीस मंत्रियों ने शपथ तो ले लिया, लेकिन कानून मंत्री को लेकर खूब चर्चाएं हुई और अब कांग्रेस के मंत्री भी <coughs> राहुल गांधी से मिलकर कह रहे हैं कि हम खुश नहीं, हमने चार सीटें मांगी थी, हमें दो ही मिला। क्या कह रहे हैं? राहुल गांधी से बिहार कांग्रेस की शिकायत की है, nitish kumar सरकार में कम मंत्री मिला, कम से कम चार मिलना चाहिए था, ऐसा कहते नजर आ रहा है मंत्रिमंडल को लेकर। हम की पार्टी वैसे ही नखरा दिखा रही है और सब क्यों ना दिखाए भाई, मौका है तो छक्का लगाओ, अभी तो सब मलाई खाना कौन नहीं चाहता। लेकिन जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, अगर tejashwi yadav यानी आरजेडी को देखा जाए तो nitish kumar से अगर सिर्फ दो सीटों का अगर वो उपाय कर लेते हैं, जैसे कि एमआईएम के चार विधायक चले गए, तो उनकी सरकार खुद की बन जाएगी अगर हम पार्टी उनके साथ रहते हैं तो, क्योंकि हम पार्टी कभी रही नहीं, या तो बीजेपी के साथ या नीति-, नीतीश के साथ रहें, तो ऐसे ही बन जाएगा। हालांकि ये पॉसिबल नहीं है ये समीकरण, लेकिन फिर भी अगर बन जाते हैं तो इस बीच में कई ऐसे मंत्री बीमा भारती हैं जो बगावती तौर अपना रहे हैं। यानी nitish kumar ने महागठबंधन की सरकार बना तो दी है, लेकिन उनके दिन ठीक नहीं हैं, कहीं ना कहीं चिंगारी आ रही हैं, कब कौन साथ छोड़ दे कोई नहीं जानता है। ऐसे में nitish kumar के लिए मुसीबतें लगातार बरकरार हैं। सोनिया गांधी, lalu yadav कैसे इन तमाम सिचुएशन को संभालेंगे, एक बहुत बड़ी चुनौती है। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहे SPN9news. नमस्कार।